आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
यहाँ पर हमें दिए गए स्टेटमेंट्स को देखकर बताना है कि इनमें से shark के बारे में कौन से ट्रू नहीं है, यानी गलत वालों को हमें यहाँ पे सेलेक्ट करना है। shark की जब हम बात करते हैं, हमें मालूम है कि एक तरह की मछली है, यानी वर्टिब्रेट्स के अंदर पाइसेस नाम की सुपर क्लास में हम इसको प्लेस करेंगे। लेकिन फर्दर मछलियों की मेनली दो क्लासेस होती हैं हमारे पास पाइसेस के अंदर, जिसमें से एक होती है कॉन्ड्रिक्थिस, और ये वही क्लास है जिसमें कार्टिलेज के बने हुए एंडोस्केलेटन वाली फिशेस को हम प्लेस करते हैं, यानी कार्टिलेजिनस फिशेस इसमें आ जाएँगी। और shark भी इसी क्लास की मेंबर है, क्योंकि शार्क्स के अलावा रेज और स्केट्स ये मेन मेंबर्स होते हैं हमारे कॉन्ड्रिक्थिस क्लास के। shark की जब हम बात करते हैं तो मेनली सबसे पहले साइंटिफिक नेम स्कोलियोडॉन हमारे दिमाग में आता है, जिसको हम डॉग फिश के नाम से भी कॉमनली जानते हैं। तो यहाँ पर बेसिकली हमें बताना है कि कॉन्ड्रिक्थिस के बारे में, हमारी कार्टिलेजिनस फिशेस के बारे में कौन सी गलत statement होगी। तो आइए अपनी स्टेटमेंट्स को देखें। पहला में दिया है कि इनकी स्किन टफ होती है और placoid स्केल से ये कवर्ड होती है, तो करेक्ट बात है। हमें पता है कि फिशेस का कैरेक्टरिस्टिक होता है कि इनकी बॉडी स्केल से कवर्ड रहती है, लेकिन ये प्लेकॉइड टाइप के स्केल्स कार्टिलेजिनस फिशेस के कैरेक्टरिस्टिक हैं, क्योंकि बोनी फिशेस को जब हम देखते हैं तो उनमें हमें प्लेकॉइड नहीं बल्कि साइक्लॉइड या टिनॉइड टाइप के स्केल्स मिलते हैं। तो यहाँ पर placoid स्केल्स और टफ स्किन, ये shark के बारे में या कार्टिलेजिनस फिश के बारे में सही statement हो गई। अगला हमें दिया है कि इनके पास swim bladder होता है जो buoyancy को रेगुलेट करता है। ये यहाँ पर statement हमारी गलत हो जाएगी, क्योंकि swim bladder हमारी फिशेस की दूसरी क्लास ऑस्टिक्थिस जिसको हम कहते हैं, बोनी फिशेस को, बोन के बने हुए एंडोस्केलेटन वाली फिशेस को इसमें प्लेस किया जाता है। और ये swim bladder या एयर ब्लैडर भी जिसको हम कहते हैं, ये बोनी फिशेस के पास होता है, जिससे लगातार उन्हें स्विमिंग नहीं करनी पड़ती, एनर्जी खर्च नहीं करनी पड़ती, पानी में एक ही जगह पर ये बनी रह सकती हैं। जबकि यहाँ पर हमारी कार्टिलेजिनस फिशेस में swim bladder या एयर ब्लैडर एब्सेंट होता है, कोई भी buoyancy का ऑर्गन इनके पास नहीं होता, यानी पानी में एक ही जगह पर रहने के लिए भी लगातार इन्हें एनर्जी खर्च करनी पड़ती है और स्विम करना पड़ता है। तो ये हमारा गलत statement हो गया, क्योंकि swim bladder हमारी कार्टिलेजिनस फिशेस या शार्क्स के पास एब्सेंट होगा। अगला दिया है कि इनकी टेल heterocercal होती है, अगेन सही बात है। टेल के जो फिन्स होते हैं वो दोनों जब अलग अलग टाइप के होते हैं, यानी बिल्कुल सिमेट्रिकल नहीं होते, इस टेल को हम heterocercal कहते हैं और shark में इसी तरह की टेल हमें देखने को मिलेगी। फिर दिया है कि इसके स्नाउट में ampulla of lorenzini होंगे जो thermoreceptor की तरह एक्ट करते हैं, बिल्कुल सही बात है। shark में हम इस तरह का सेंसरी ऑर्गन देखते हैं जो कि इसकी बॉडी सरफेस के ऊपर डार्क पोर्स के फॉर्म में हमें मिलेगा। ये पोर एक स्पेशल जेली से भरा हुआ होता है और अंदर जाकर इसी जेली की पॉकेट्स के क्लस्टर में एंड हो जाता है और thermoreceptor यानी अपने आसपास के पानी में टेम्परेचर ग्रेडियंट में कोई फ़र्क आ रहा है और उसके अलावा इलेक्ट्रिक फील्ड में या मैग्नेटिक फील्ड में अगर कोई फ़र्क आ रहा है तो इन डिफरेंसेस को ये ampulla of lorenzini shark में डिटेक्ट करने का काम करता है। करेक्ट statement है। लास्ट में दिया है कि इसके पास फाइव पेयर्स होते हैं gill slits के, जो operculum से कवर्ड होते हैं। अगेन ये गलत बात हो गया, operculum जो हम वर्ड यूज करते हैं फिशेज में गिल के ऊपर एक कवर या मेम्ब्रेन प्रेजेंट होता है, उसके लिए करते हैं, लेकिन ये हमें अगेन बोनी फिशेज में मिलेगा, लेकिन कार्टिलेजिनस फिशेज में एब्सेंट होगा। तो यहाँ पर गलत कौन सी statement हो गई shark के बारे में या कार्टिलेजिनस फिशेज के बारे में? एक तो बी statement, swim bladder इनके पास नहीं होता, एयर ब्लैडर ये हमें सिर्फ बोनी फिशेज में मिलता है, और उसी तरह से operculum भी इनकी gill slits को कवर नहीं करता, ये अगेन इस तरह का गिल कवर हमें बोनी फिशेज में, ऑस्टिक्थिस में मिलेगा। तो यहाँ पर गलत कौन सी कौन सी statement है हमारी बी और ई, तो इसीलिए ऑप्शन सी हम यहाँ पे सही आंसर मार्क कर देंगे, गलत statement ही हमें सेलेक्ट करनी थी।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।